उंचाईयों को छुआ हैं देश में विकास के जो काम हुए हैं एंडिये को मिल रहे विसाल जन समर्थन में उसकी जलक दिख रही है इसलिए आज पूरा देश कह रहा है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार आज पूरा बिहार कह रहा है फिर एक बार साथियों आपको याद होगा लाल कीले से मैंने कहा था यही समय है सही समय है भारत के इतियास में कई शताब्दियों के इंतजार के बार यह समय आया है यह वो समय है जब हम मिलकर काम करें तो भारत बिक्सित हो सकता है भारत अपनी गरीबी दूर कर सकता है हमें इस मौके को गवाना नहीं है और इसलिए चोबिस का यह चुनाव बहुत एहम हो गया है बीते दस वरसों में बिहार के लोगों ने देश हित में लिये गए अनेक बड़े निर्णे देखे हैं आज भारत में बिहार में आदूनिक इंफ्रास्रक्टर बन रहा है आज बिहार में आदूनिक एक्स्प्रेस वेब बन रहे हैं रेल्वे स्टेशनों का आदूनिक अनण हो रहा है बंदे भार जैसे ट्रेने बढ़ रही है डिजिटल क्रांती ने सरकार के सेवाओं को आपके मोबाइल में पहुचा दिया है आज पुरी दुनिया में भारत का डंका बज रहा है आप मेरी बात से सहमत है भारत का डंका बज रहा है युरोप में डंका बज रहा है औस्ट्रेलिया में डंका बज रहा है न्यूजिलेंड में डंका बज रहा है आफ्रिका में डंका बज रहा है अमेरिका में डंका बज रहा है कैसे यह कैसे हो रहा है कैसे हो रहा है कैसे हो रहा है कैसे हो रहा है आपने गलत जवाब दे दिया यह मोदी के कारण नहीं हो रहा है यह आपके एक बोट के कारण हो रहा है आपके उस वोट की ताकत है जिसने देश को मजबुत सरकार दी और उसके कारण देश मजबुत कदम उठा रहा है मुझे विश्वास है बिहार की ये महान दर्ती विक्सीद भारत के संकल्प को पूरा करने के लिए अपना भरपूर आशिरवाद देगी साथ क्यों मोदी देश से गरीबी खत्व करने के मिशन में जुटा है मैं भी आपी की तरह गरीबी को जी कर यहां आया हूँ मैं कभी भूल नहीं सकता कि 2014 के पहले देश में क्या स्थिती थी करोडो देश वासी कच्चे घरों में रहने को मजबूर थे या बेघर थे देश के गावों में ज़्यादातर लोग खूले में सोच जाने के लिए मजबूर थे गरीबों के पास न गैस कनेक्शन था न नल से ज़ल आता था गरीब का रिश राशन बिचोली एक खा जाते थे अस्पताल में इलाज के लिए गरीब को दर दर भटकना पड़ता था साथियों गरीब का बेटा मोदी गरीब का सेवक है मैं जब तक देश के हर भाई बहन की गरीबी दूर नहीं कर लूँगा चैन से नहीं बैठूँगा बीते दस वर्सों में गरीब कल्यान के लिए जो काम हुआ वो आज़ादी के बाद के छे दसकों में भी नहीं हुआ था इसी का नतीजा है कि दस वर्सों में पचीस करोड लोग गरीबी से बहार आये हैं जब नियत सही होती है होसले बुलंद होते हैं तो नतीजे भी मिलते ही है और साथियों अगर मैं आप कोई पूछूंगा तो आप इस सरकार के अंगिनत काम बता देंगे हर इलाके का लोग बोलेगे हाँ हमारे यहां यह हुआ हर परिवार कहेगा हाँ हमारे यहां यह हुआ दस साल में इतना काम इतना तेजी से काम पहले कभी किसे ने कलपड़ा नहीं की थी उतनी तेजी से काम हो रहा है लेकिन भाईयो भनो आपको लगता होगा साभी सर्वे वाले कहते हैं कि इस बार तो चार सो पार पक्का है सारे अखबार वाले लिखते हैं चार सो पार पक्का है सब लोग कहता है कि भी NDA का जैजेकार है फिर लोग कहते हैं अरे इतना सारा हो रहा है मोदी इतनी महनत क्यों कर रहा है भाईयो बहनों चुनाव तो आपने जीताना ताय कर लिया है मैं तो महनत इसलिए करता हूँ कि मुझे आपके दर्शन करने का सवभाग्य मिल जाता है अपनों से मिलने का आनंद होता है अपनों को मिलने से उर्जा मिलती है अपनों को मिलने से प्रेरणा मिलती है और इसलिए मैं आपके बीच आता रहता हूँ और भाईयों भाणतो इतने सारे काम हुए कोई ये कहेगा, यार मोधी जी बहुत हो गया, इतियाफ में नाम हो गया, अब तो आराम खरो मेरा उनको जवाब है मोधी मोज करने के लिए नहीं पैदा हुआ है मोधी मेहनत करने के लिए ही जणमा है और वो भी 140 करोर देश वासियों के लिए अब तक बहुत हुआ है बहुत किया है लेकिन मोदी का मन तो यही कहता है कि ये तो अभी ट्रेलर है इतने से हमें रुकना नहीं है अभी तो गाड़ी टॉप गेर में ले जाना है अभी तो रनवे पर है नई उचाईयों को पार करना है अभी तो बहुत कुछ करना है हमें देश को बिहार को नई उचाईय पर लेकर जाना है साथियों बिहार और नवादा के हमारी माता और बहनों को लंबे समय तक जंगल राज के अंधेरे में अपना जीवन गुजारना पड़ा है बिहार में एक वो भी समय था जब हमारी बहन बेटियों को सडक पर निकलने से डर लगता था नितीज बाबू के प्रयासों से हमारे सुशिल मोदी जी के अतक प्रयासों से बिहार इस जंगल राज से बहार निकला अभी नितीज जी भी स्तार चे बता रहे थे कि जंगल राज के समय शिख्षा की स्वास्त की अन्य सुविदाओं की कैसी हालत थी नितीज जी के नेत्रत्म में बिहार उन परिस्तितियों से बाहर निकला है अब हर बहन के पास उसके इस भाई की मोदी की गारंटी भी है आज बारा करोड़ों गरों में बने इजजदगार महिलाओं के सम्मान की गारंटी है आज बिहार में करीब सवा करोड़ उजवाला सिलिंडर दुए से आज़ादी की गारंटी है अकेले नवादा में ही दो लाग से जादा उजवाला कनेक्शन है बिहार के गरीबों को मिले 37 लाग पी-म आवास महिलाओं की सुरक्षा और सुविदा की गारंटी है बिहार के साड़े आट करोड़ लोगों को मिल रहा मुप्त रासन इस बात की गारंटी है कि किसी मा की संतान बूखे पेट नहीं सोएगी इतना ही नहीं तीसरे कारकार में अभी तो मोदी की कई और गारंटी आने वाली है अमोदी की गारंटी है कि गावों की तीन करोड बहनों को लगपती दीदी बनाएंगे अमोदी की गारंटी गाव और गरीब परिवार की बहनों को ड्रोन पाइलेट बनाने की है मोदी ने पी-म सुर्यगर मुप्त बिजली योजना भी शुरू की है ताकि गरीबों का बिजली का बील मद्दमबर का बिजली का बील जीरो हो जाए सुन्य हो जाए लेकिन साथियों मोदी की ये गारंटी या कॉंग्रेस आरजेडी वाले इंडी गढ़बंदन वालों को परेशान कर रही है उनको पसंद नहीं आ रही है इंडी गढ़बंदन के एक बहुत बड़े नेता ने कहा कि मोदी जी आपको जो गारंटी देता है उस पर बेन लगना चाहिए अरे इतने डर गए हो क्या अरे मोदी की गारंटी से गवरा रहे हो क्या ये लोग कहते हैं और कानून को जानकर कह रहे हैं कि मोदी का गारंटी देना ही गैर कानूनी है मेरे देश वाजी आप इस देश के मालिक है आप मुझे बताइए क्या मोदी गैर कानूनी काम कर रहा है क्या गैरंटी देना गैर कानूनी है क्या मैं मेरे देश वाच्छों को महनत करने की गारंटी देता हूँ तो क्या मैं गुना करता हूँ मैं मेरे देश वाच्छों को ये कहूँ कि मैं 24 गंटे काम करूंगा तो क्या गुना है मोदी गारंटी देता है उसको भी उन्होंने गुना बना दिया अरे भाई मोदी गारंटी इसलिए देता है क्योंकि उसके पास गारंटी पूरी करने का मादा है मोदी गारंटी इसलिए देता है कि मोदी की नियत साफ है मोदी इसलिए गारंटी देता है क्योंकि वो गारंटी पूरी करने के लिए जी तोड महनत करता है अहंकार में डुबे इंडी गड़बंदन वालों को खुद को देश का पर्मानेंट सासक समाजने वाले इंडी गड़बंदन वालों को ये समझ नहीं आएगा साथ क्यों चुनाव में जूठ बोलना जूठ बोलकर वोट लेना इंडी गड़बंदन वालों की पहचाम यही है इसलिए ये मोदी की गारंटी उसे भी रोकना चाहते हैं ये भूल रहे हैं कि मोदी की गारंटी यानी गारंटी पूरा होने की गारंटी मोदी ने कश्मीर में 370 खत्म करने की गारंटी दी थी नतीजा क्या हुआ नतीजा क्या हुआ 370 गई की नहीं गई गई की नहीं गई ये बाबास आमबेर करके सम्मिधान की बाते करते हैं लेकिन ये इंडी गड़बंदन वाले जवाब दें इतने साल आपने राज किया सम्भीदान के नाम ने गीत गाते रहते हो लेकिन आपने जम्मू कश्वीर में बाबा साब आम्मेड करका सम्भीदान लागू नहीं होने दिया था ये मोधी है जो बाबा साब आम्मेड करके सम्भीदान को जम्मू कश्वीर की दर्ती पर भी ले गया इतने सालों के बाद ले गया और आप कमाल देखिये कॉंग्रेस के राष्ट्रिय अध्यष छोटा पद नहीं है उन्होंने अभी भाशन किया उन्होंने ये कहा और वो कहीं शाइज राष्ट्सान में बोल रहे थे उन्होंने कहा कि भाई या राष्ट्सान में आकर के 370 का क्या लेने देना मोधी यहां करके 370 की बात क्यों करता है ये सुनकर के मुझे बहुत शर्मा ही दोस्तो क्या जम्मू कश्वीर हमारा हाइक नहीं है जम्मू कश्वीर हरा हमारा हाइक नहीं है कॉंगरेस समद ले सुन ले इसी कश्वीर की रक्षा के लिए मेरे बिहार के अनेग नवजवानों ने मात्रु भूमी के लिए सबसे बड़ा बलिदान दिया है कितने ही बीर जवान तिरंगे में लपट करके लोटे हैं कश्वीर को बचाने के लिए आप ये कहते हो रहत्रस्तान की धर्ती पर भी इतने ही बीर परिवार है जिनके बेटे मात्रु भूमी में कश्मीर के रक्षा करने के लिए शहीद हो करके लोटे हैं आप ये कहा रहें कि हिंदुस्तान के उस कोने को क्या लेना देना उस कोने को क्या लेना देना ये टुकडे टुकडे करने वाली गैंग का प्रताब है कि ये लोग ये भाशा बोलने लगे हैं क्या ऐसी भासा बोलने वालों को माप किया जा सकता है क्या सहीदों का पान सेन किया जा सकता है भाईयों बेनों मोदी ने तीन तलाग को खत्म करने की गारंटी दी थी नतीजा क्या हुआ तीन तलाग जैसी महला विरोधी कुप्रधा खत्म हो गई मोदी ने भारत को आँख दिखाने वालों को सबक सिखाने की गारंटी दी थी नतीजा जो भारत को आँख दिखाते थे अब वो आटे के लिए भटक रहे हैं मोदी ने गारंटी दी थी कि आयोध्या में राम लला का भव्य मंदिर बनेगा आज आयोध्या में भव्य राम मंदिर का शिकर आसमान चू रहा है जो पांसो बर्सों में नहीं हो पाया जिस राम मंदिर के निर्मान को रोकने की कॉंग्रेस और आरजेडी ने बर्सों तक कोशिश की वो राम मंदिर बन कर तयार हो गया और ये देखिए चलो भई देश वास्यों ने चंदा दिया एक उर्पिया पांसो रुपिया पांसो रुपिया जार रुपिया देश वास्यों के पैसे से राम मंदिर बनाया है सरकारी तीजोरी से राम मंदिर नहीं बना है देश वास्यों ने बनाया है इनकी क्या दुश्मनी है इस देश के लोगों से इनकी क्या दुश्मनी है प्रभु राम से इनकी क्या दुश्मनी है एउद्या से उनकी क्या दुश्मनी है हमारी विरासत से कि राम मंदिर बन गया तो बोले हम उसके प्राण प्रतिश्चा में नहीं जाएंगे लिता है क्या इतना ही नहीं इनके मन में इतना जहर भरा इतना जहर भरा है कि उनकी पार्टी के कुछ लोग राम मंदिर प्रान पतिश्चा में आ गए तो उनको छे साल के लिए पार्टी से निकाल दिया जरा राम नौमी आ रही हैं ये पाप करने वालों को भूलना मत भाईयो बेनों भूलना मत और इसलिए ये भी जानते हैं कि अगर मोदी की गार्टी ऐसा ही चलती रही तो इनकी वोट बेंक की दुकान ही बंद हो जाएगी और इसलिए ये लोग मोदी की गार्टी का विरोध कर रहे हैं साथ क्यों इंडी गढ़बंदन के पास न बीजन है न विश्वसनियता है दिल्ली में जो लोग एक साथ खड़े होते हैं अलग-अलग राज्य में वही एक दूसरे को गाली देते हैं यहां बिहार में तो गजब हाल चल रहा हैं यहां इंडी गढ़बंदन एक उमिदवार खड़ा करता हैं तो दूसरा नेता कहता हैं कि असली उमिदवार वो है यहां आपस में ही सीर फुटब्वल मची है यह मजबूरी में साथ आए लोग है और इनकी मजबूरी का एक ही नाम है सत्ता का स्वार इंडी गढ़बंदन यानी ब्रस्टा चारियों का ठिकाना इंडी गढ़बंदन यानी देश विरोधी नफ्रती ताकतों का ठिकाना आप इनके बयान देख लीजिए इंडी गढ़बंदन वाले सनातन धर्म को समाप्त करने की बात करते हैं इंडी गडबंदन वाले भारत के एक और विबाजन करने की बात करते हैं कॉंग्रेस पार्टी के नेता खुले आम बयान दे रहे हैं कि वो दक्षिंड भारत को अलग कर देंगे दो दिन पहले कॉंग्रेस ने जो अपना गोशना पत्र जारी किया है उसमें भी मुस्लिम लिख के विचारों की छाप है कॉंग्रेस ने गोशना पत्र नहीं तुष्टी करन पत्र जारी किया है साथियों पूरे देश में चुनाव की हलचल बढ़ रही है लेकिन ऐसा चुनाव है जिसमें विपश्ट के लोग गडवंदन बना कर ब्रस्टाचारियों को छुडाने की रेली तो कर रहे हैं और हालत देखिए दो खैमे दोनों के विचार देख लीजिए मैं कहता हूं ब्रस्टाचार हटाओ वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ आप मुझे बताईए देश तोड़ने की बात करने वाले ब्रस्टाचारियों का समर्थन करवाने वाले सनातन धर्व को खात्मे की बात करने वाले इन लोगों को बिहार माप करेगा क्या बिहार माप करेगा क्या कॉंग्रेस आरजेडी अपका एक भी वोट पाने के हकदार नहीं है इन लोगों वो सत्ता और प्रस्ताचार की लत लग चुकी है सत्ता से दूर जाते ही ऐसे छट पटाने लगते हैं जैसे मचली को पानी से बाहर निकाल दिया गया हो इसलिए इन्हें सत्ता से दूर रखना बहुत जरूरी है साथियों मुझे कल दिलने में कुछ लोग बता रहे थे क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि ये इंडी गड़बंदन इस चुनाव के मैदान में कई नजर नहीं आ रहा हूँ कि नेता नहीं आ रहे है तो मैंने जरब पूछताज की मैंने का भी मामला क्या है थंडे पड़े हो वैसे उनके एक नेता ने बयान भी कर दिया कि हमारे लोग बहुत सुचता है थंडे है कुछ करना नहीं चाहते तो उन्होंने कहा कि इंडी गड़बंदन की बरिष्ट नेतागिरी में पिछले पंदरा दिन से बहुत तुफान चल रहा है तो मैंने का क्या तुफान चल रहा है वै बोले उनके एक नेता ने हट पकड़ करके बैठे हैं कि जब तक इंडी गड़बंदन उन्हें प्रधान मंत्री का उमिदवार गोसित नहीं करेगा वो एक भी चुनाव प्रचार में नहीं जाएंगे अब ये हाल है उनका वो बतानी पा रहे हैं उनका नेता कोन है और वो अंदर अंदर लड़ रहे हैं और इंडी गड़बंदन वाले कहते हैं कि भी अभी नहीं चुनाव नतीजाने के बाद तैय करेंगे अब वो अड़कर के बैठ गए हैं और वो कहते हैं जब तक मुझे नेता कोशित नहीं करोगे मैं कोई रेली करने वाला नहीं हूँ अब ये समझा रहे हैं पता नहीं समझ जाएं नहीं समझ जाएं लेकिन ये हाल है उनका साथियों मैंने हमेशा कहा है 140 करोर देशवासी मेरा परिवार है और ये सिर्फ छब्दे नहीं है मेरी भावना है आपका सपना ही मेरा संकल्प है नवादा के लोगों के आकांग्छाओं को पुरा करने के लिए भाजपा ने हमारे साथी मित्र विवेक ठाकुर जी को उम्मीद्वार बनाया है उनको दिया गया एक-एक वोट मोदी को मजबूत करेगा 19 अप्रिल को कमल चाप उस पर दिया गया हर वोट विक्सित भारत के संकल को मजबूत करेगा आप यहां से जाकर नवादा के जन जन तक मेरा प्रणाम भी जरूर पहुँचाईएगा मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद नर एंदर मादी जिन दाबाद नर एंदर मादी जिन दाबाद अब किबाद झाल झाल